हेलो फ्रेंड्स, मैं Ashwini Sharma आपका अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूँ। सर्वे की सीरीज में मैं अपना अगला लेक्चर शुरू करने जा रहा हूँ। जो अगला टॉपिक आपका है वो आपका है Levelling. तो सर्वे में कौन सा टॉपिक हम लोग पढ़ने जा रहे हैं अब? Levelling. अभी तक हमने आपको चेन SURVEY(Introduction के बारे में ये सब चीज़ें समझाई है। उसके बाद आपकी बुक के अकॉर्डिंग जो चैप्टर है वो कंपास सर्वेइंग है, लेकिन कंपास सर्वेइंग को हम लोग इसके बाद पढ़ेंगे। ये अलग से इंडिविजुअल चैप्टर है, इन ये भी आपको थोड़ा सा समझना है। अभी तक आप ज़मीन पर प्लान की बात कर रहे थे, अब आप हम लोग हाइट पर या एलिवेशन की बात करेंगे। तो इनके बारे में हम लोग ज़रा इसको समझने का प्रयास करते हैं कि Levelling क्या है और ये हमारे लिए किस तरह से उपयोगी है। ठीक है, तो जो लोग बिल्कुल नहीं जानते हैं उनके लिए बहुत ज़रूरी है ये जान लेना कि हम लोग क्यों पढ़ रहे हैं इसको। Levelling में किसी भी जगह की ना ऊंचाई निकाली जाती है। ऊंचाई तो कहाँ से ऊंचाई, ज़मीन से नहीं, किस जगह से, किसी एक कोई दो जगह है उनका आपस में रिलेटिवली कि ये जगह इससे कितना ऊपर है। इसका यूज कहाँ आपको पड़ेगा, मैं आपको छोटे-छोटे चीज़ों में इसका यूज बता दे रहा हूँ। चलिए आपसे एक सवाल मैं करता हूँ कि बताइए आपका घर जहाँ पे बना हुआ है वो जगह, जिस जगह पे आप हैं वो, और सपोज करिए कोई सिटी ले लीजिए, बनारस या इलाहाबाद, चलिए बनारस या फिर दूसरा आपका घर जहाँ पे है, उन जगहों में कौन सी जगह ऊँची है आप बता सकते हैं? अगर यहाँ पे कैनाल बनाई जाए, एक नहर बनाई जाए, तो बनारस, अगर नहर बनारस से लेके आपके घर तक बनाई जाए, बनारस में किसी जगह से आपके घर तक बनाई जाए, तो उसमें पानी किधर से किधर फ्लो करेगा बता सकते हैं? क्या आपके घर से इधर आएगा या बनारस से इधर जाएगा? तो आप वहाँ खड़े होकर ये बिल्कुल नहीं बता सकते हैं कि कौन सी जगह ऊँची है। अब आप देख करके कितना दूर तक अंदाजा लगा सकते हैं, थोड़ी दूर तक का। लेकिन अगर आपको Levelling करना आ गया और आपने इसको समझ लिया तो आप हर जगह की ऊंचाई पता कर सकते हैं और उससे आपको ये ज़रूर पता चल जाएगा कि हमें कैनाल बनानी है यानी नहर बनानी है, या फिर कोई पाइपलाइन बिछाना है, या फिर कोई भी ऐसी चीज़ जिसको किसी स्लोप पर ले जाना है। तो उनका हम लोग जो लेवल है वो अगर पता कर लें कि कौन किस लेवल पे है, तो हम लोग आसानी से उसका अलाइनमेंट तय कर सकते हैं। समझ में आ गई वो बात कि कुछ दूरी तक में हम लोग तो आसानी से पता कर लेते हैं कि कौन ऊपर कौन नीचे है, लेकिन जब हम ग्लोबलाइजेशन हमारा होता है, एक ग्लोबल लेवल पर चीज़ों को पता करना होता है कि कौन ऊपर है कौन नीचे है। भारत की जगहों, भारत की जो पूरा मैप है उसमें कौन सा एरिया सबसे नीचे आता है, कौन सा एरिया सबसे ऊपर है, ये सब अगर आपको समझना है तो आपको क्या आना चाहिए, Levelling. Levelling मतलब लेबल मिलाना या लेबल चेक करना कि कौन किस लेवल पर है। कैसे चेक करते हैं, इसके लिए बहुत सारे तरीके हैं। पहले हम लोग एक सिंपल सी चीज़ समझ लें। Levelling करने के लिए हमें पहले ये जानना पड़ेगा, हमारे ग्लोब के बारे में समझ लीजिए, कुछ जनरल डिस्क्रिप्शन है।
उनको समझने, उनको समझ लीजिए, और वो थ्योरेटिकल रूप में भी आपके एग्जाम में पूछी जाती है। एक समझिए, हमारा जो हमारी पृथ्वी है ना, वो इस तरीके से बिल्कुल गोल तो नहीं है। गोल का मतलब चपटी तो है, लेकिन इसका ये, इसका जो पूरा इस टाइप से इसका जो स्फेयर है वो गोलाकार तो है, लेकिन ये सतहों पर, ये इस टाइप से सतहों पर ऊबड़ खाबड़ है, ऐसे ऊबड़ खाबड़ है, मतलब गोलाई तो है लेकिन कहीं गड्ढे हैं कहीं उभार है। बात समझ में आ रही है? तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि जो हमारा ये जो पृथ्वी है, जो कहीं धंसी कहीं उठी इस तरीके से है, ऐसे करके पूरी। अब ये हम ज़्यादा आपको समझ में आ रहा है, लेकिन ये ऐसा नहीं है, मतलब हाँ कहीं कहीं पे गड्ढे हैं, कहीं कहीं पे ऊंचाई, इस टाइप से हमारी पृथ्वी है पूरी की पूरी। तो एक चीज़ समझिएगा यहाँ पे, अगर हम कहीं यहाँ पर खड़े हैं और हम इस पृथ्वी के ऊपर यहाँ पर इस टाइप से खड़े होकर के देख रहे हैं, तो हम जो देखते हैं अपनी आंखों से ये लाइन ऐसे देखते हैं, तो ये जो हमारी आंखों से निकलने वाली लाइन है ना, उस लाइन को हम लोग कहते हैं, या उसके जो पैरेलली लाइन जाती है उस लाइन को हम लोग कहते हैं हॉरिजेंटल लाइन। इस लाइन को हम लोग क्या कहते हैं? हॉरिजेंटल, हॉरिजेंटल लाइन कहते हैं। हॉरिजेंटल लाइन क्या हुआ समझ में आया? हमने कहा कि जो लाइन हमारी आंखों से निकल के जा रही है, अच्छा ये लाइन के बारे में एक चीज खास समझिए, क्या ये हमारा जो गोला हमारी पृथ्वी का जो स्फेयर है उसके पैरेलल है? नहीं, ये इससे लगातार दूर हटती जा रही है। अगर कोई लाइन इस तरीके से होती जो ऐसे होता, जो पृथ्वी का जो गोला होता ना, जो हमारे पृथ्वी का जो आकृति है उसके पैरेलल कोई लाइन ऐसे जाती, तो ये लाइन को हम लोग कहते हैं लेवल लाइन। लेवल लाइन यानी हिंदी में कहते हैं इसको हम लोग समतल रेखा। समतल का मतलब समतल मतलब which is equally at the level of earth surface. जो अर्थ का सरफेस है उसके पैरेलल जाने वाली जो लाइन है, यानी लेवल लाइन जो होगी वो क्या होगी? पैरेलल होगी। किसके parallel? Parallel to earth surface. जो पृथ्वी का सरफेस है, जो इसका जो स्फेयर है उसके पैरेलल होगी। लेकिन हॉरिजॉन्टल लाइन क्या होगी? हॉरिजॉन्टल लाइन जो होगी वो कैसी होगी? जो अर्थ सरफेस, ये, ये हॉरिजॉन्टल लाइन के बारे में अगर बोलें तो it is an tangential, it is a tangential line, tangential line on earth surface और ऑन, और ऑन लेवल लाइन। लेवल लाइन जो आपकी है उस पर एक स्पर्शी खींची जाए तो वो उसकी हॉरिजॉन्टल लाइन कही जाती है। तो इसका मतलब हम अगर पृथ्वी की गोलाई पर इस तरीके से खड़े होकर के जब देख रहे हैं तो हम किसको देख रहे हैं, हम देख रहे हैं किसको, हमारी जो लाइन ऑफ साइट है वो कैसी है, वो हमारी हॉरिजॉन्टल है। जबकि अगर मान लीजिए, अगर लेवल लाइन का एग्जांपल आपको चाहिए तो आप इस तरह समझिएगा, जब कोई पानी भरा, जैसे मान लीजिए ये पृथ्वी की सतह पे यहाँ पे पानी भरा हुआ है पूरा, ये पानी भरा हुआ है, तो पानी जो भरा होता है ना वो एक लेवल सरफेस को डिनोट करता है। जैसे पृथ्वी का यहाँ पे अगर सेंटर होगा तो पानी जो होता है उसका सरफेस इस टाइप से मेंटेन होता है कि उसका हर जगह दूरी देखिए, ये ये सरफेस पूरा जो है ना वो एकदम गोलाकार बनता है। पानी की सतह उभरी हुई होती है, जैसे कैसे ये जो लेवल लाइन है ना उसी के पैरेलल होता है पानी का सतह। तो कहीं भी शांत जल हो, स्थिर रुका, स्टिल वाटर हो, रुका हुआ पानी हो, तो उसकी सतह कर्वी होती है और वो लेवल लाइन या लेवल सरफेस को रिप्रेजेंट करता है। जबकि हमारे आंख से निकली हुई जो लाइन होती है वो हॉरिजॉन्टल लाइन को रिप्रेजेंट करती है। इसी तरीके से मान लीजिए आप इस जगह पे जाके खड़े हो गए, इस जगह पे आप जाके खड़े हो गए ऐसे इस जगह पे, तो बताइए आपकी लाइन ऑफ साइट कैसे जाएगी, आपकी लाइन ऑफ साइट फिर ऐसे जाएगी, इस तरीके से जाएगी। तो हमेशा ये समझते रहिएगा, आप जहां भी खड़े हों आप एक टेंजेंशियल लाइन बनाएंगे अपनी आंख दृष्टि रेखा से, यानी लाइन ऑफ साइट से, जो किसके टेंजेंशियल होगी, लेवल लाइन के। और इसी तरीके से एक लाइन आती है वर्टिकल लाइन। तो वर्टिकल लाइन किसको कहेंगे, हमेशा ध्यान रखिएगा। वर्टिकल लाइन का मतलब होता है, वर्टिकल लाइन को प्लम्बॉब लाइन भी कहते हैं। हमने अभी अभी क्या देखा Levelling में, हमने देखा किसको समझा हमने, हॉरिजॉन्टल लाइन को हमने समझा यहाँ पर लेवल लाइन को, हमने समझा यहाँ पर वर्टिकल लाइन को। वर्टिकल लाइन क्या है उसको भी समझ लीजिए, वर्टिकल लाइन क्या है। तो वर्टिकल लाइन का मतलब होता है जब भी आप कहीं पे प्लम्बॉब क्या अभी पढ़ाया था ना, साहुल, साहुल को लेके जब आप, आप कहीं पर खड़े होते हैं तो साहुल की, जैसे आपके हाथ में यहाँ पे सपोज करिए साहुल होता, साहुल आप लटकाते तो उसकी दिशा जो होती ना वो हमेशा पृथ्वी के केंद्र की तरफ होती। अगर आप यहाँ से भी साहुल लटकाएंगे तो उसकी जो दिशा होगी वो हमेशा कहाँ होगी, पृथ्वी के केंद्र की तरफ होगी। आप यहाँ से भी साहुल लटकाएंगे तो उसकी भी जो दिशा होगी उसकी भी दिशा पृथ्वी के केंद्र की तरफ होगी। तो ये लाइन जो बार बार ऐसे आ रही है ना, ये लाइन ऐसे जो पृथ्वी के सेंटर पे आके मिलती है चारों तरफ से, ये लाइन, ये लाइन को हम लोग कहते हैं वर्टिकल लाइन। आप कहीं पर भी खड़े होके साहुल यानी प्लम्बॉब को लटकाइए, उसकी जो दिशा होगी वो वर्टिकल लाइन की डायरेक्शन होगी। और एक चीज खास बात, प्लम्बॉब लाइन हमेशा परपेंडिकुलर होती है लेवल लाइन के। देखिए जरा हर जगह पर देखिए प्लम्बॉब लाइन, यहाँ भी प्लम्बॉब आपने लटकाया है, ये भी क्या है, परपेंडिकुलर है। प्लम्बॉब लाइन हर जगह पर परपेंडिकुलर होती है किसके, ये जो लेवल लाइन जा रही है, और एक लाइन जो हॉरिजॉन्टल जा रही है, देखिए ये प्लम्ब बॉब लाइन यहाँ पे आई और ये हॉरिजॉन्टल, क्या यहाँ पे ये परपेंडिकुलर है? नहीं है, लेकिन ये जैसे जैसे लेवल लाइन घूम रही है ये हमेशा किसके परपेंडिकुलर रहती है? वर्टिकल लाइन के। तो वर्टिकल लाइन के बारे में खास बात, it is perpendicular to level line, level line, इस चीज का बारे में हमेशा ध्यान रखिएगा। वर्टिकल लाइन का ही दूसरा नाम क्या है? Plumb bob line, plumb bob line. तो हमेशा इस चीज, इस चीज को अगर आपने Levelling में समझ लिया है तो इसकी जरूरत अभी हम लोग को आगे पड़ेगी, ठीक है। अब अगर हमको पता करना रहे कि हम ऊंचाई पर हैं या ये ऊंचाई पर हैं, तो आपको ऊंचाई का मतलब ये मत समझ लीजिए क्या कि आप यहाँ पे खड़े हैं तो आप ऊंचाई पे हैं। आप पृथ्वी के चारों तरफ कहीं भी रहें, ऊंचाई आपका ये, ये बताएगा, ये जो जमीन की ऊंचाई है कौन, अगर ये यहाँ पे देखा जाए तो इसकी तुलना में आप ये, ये गड्ढा हुआ और ये ऊंचाई हुई, ये चीज की ऊंचाई देखी जाती है आपकी कि आपका ये जो पोजीशन है जहां आप खड़े हैं वो ऊंचाई कितनी है, किससे, सेंटर से दूरी, हमेशा सेंटर से जिसकी दूरी ज़्यादा रहेगी। जैसे ये सेंटर से ज़्यादा दूरी पर है और ये सेंटर से कम दूरी पर, जैसे ये दूरी देखिए ये कम हुई और ये ज़्यादा हुई, तो ये वाली आपकी ऊंचाई ज़्यादा होगी और ये वाली ऊंचाई क्या होगी, कम होगी। I hope ये चीज़ें आपको क्लियर हैं पूरी तरीके से। अगर नहीं समझ में आ रहा है एक बार रिवाइंड करिए वीडियो को, या फिर दिक्कत आ रही है तो बताइए। ये चीज़ें आपको समझ में आई Levelling में। इसी तरह आप चीज़ें पता करनी पड़ेंगी कि कौन कैसा है। अब हमारा ग्लोब इतना छोटा तो है नहीं कि कैसा होगा, बहुत छोटा ग्लोब नहीं, बहुत बड़ा है। हमारा ग्लोब इतना बड़ा है कि काफ़ी दूरी तक तो ये पता ही नहीं चलता है कि लेवल लाइन और हॉरिजॉन्टल लाइन में कोई अंतर भी है, दोनों काफ़ी नज़दीक होती हैं। यहाँ पर तो आप देख पा रहे हैं बहुत माइनर अंतर है, नहीं तो हम लोग जब आंखों से देखते हैं ना तो लेवल लाइन और हॉरिजॉन्टल लाइन काफ़ी दूर जाने के बाद ही अलग हो पाती हैं। लेवल लाइन मुड़ने लगती है और हॉरिजॉन्टल लाइन सीधे निकल जाती है। समझ में आ रही बात? लेवल लाइन आगे जाके पृथ्वी के साथ मुड़ेगी जबकि हॉरिजॉन्टल लाइन सीधे निकल जाती है। यही वजह है कि जब कभी खाली जगह पर आप दूर देखिए बहुत दूरी पर, तो आपको सामने आसमान दिखता है, सामने आपको आकाश दिखता है। क्यों? क्योंकि पृथ्वी का कर्वेचर घूम जाता है और जो लाइन ऑफ साइट आगे निकल जाती है। समझ में आ रही बात? चलिए, अगर ये चीज़ें क्लियर हैं तो आइए हम अब कुछ और चीज़ों के बारे में बात करते हैं। तो जब हमें ये पता करना पड़ेगा कि हमारा जो लाइंस है, लेवल लाइन वगैरह है, वो हमारे कैसे काम आ रही है, इन चीज़ों को देखते हैं हम लोग, इनको समझिएगा। जब भी दो चीज़ों की ऊंचाई निकालनी पड़ी ना, सपोज करिए कोई एक जगह यहाँ पे है, कोई दूसरी जगह यहाँ पे है, तो इनकी ऊंचाई निकालने के लिए लोगों ने अलग-अलग तरीका कि कौन ऊंचा है। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पे खड़े हैं और कोई हिमाचल प्रदेश में है सपोज, तो कौन ऊंचाई पर है? जाहिर सी बात है आपको आंकड़ा मालूम है कि हिमाचल प्रदेश जो है वो हिली जोन है, आपका हिल स्टेशन है, तो उन जगहों पर ऊंचाई ज़्यादा होगी, ये तो मालूम है पहले से, लेकिन फिर कैसे पता करें? तो इसके लिए लोगों ने अलग-अलग तरीका निकाला। सबसे पहला टाइप्स ऑफ या मेथड्स ऑफ Levelling अगर हम बात करें, यहाँ पर अगर हम methods of, methods of Levelling की बात करें Levelling की बात करें तो देखिए पहला मेथड जो आपका Levelling का मेथड जो होता है वो कौन सा मेथड होता है, सपोज करिए बैरोमेट्री है। बैरोमेट्री का मतलब क्या होता है? बैरोमेट्री से पता चल रहा है आपको कि अगर इस जगह पर कोई व्यक्ति है या इस जगह पर हम हैं या यहाँ कोई है, तो इन जगहों पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर में अंतर होगा। एटमॉस्फेरिक प्रेशर में क्यों अंतर होगा? आप पढ़े होंगे कि जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती है वायुमंडलीय दाब घटता जाता है। तो अगर हम अपनी जगह का एटमॉस्फेरिक प्रेशर माप लें और इस जगह का एटमॉस्फेरिक प्रेशर माप लें तो हम आंकड़ा लगा सकते हैं। जैसे अगर आप, आप अपने शहर में और आपको बनारस है, तो अगर दोनों जगहों पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर में अंतर होगा, बहुत माइनर अंतर होगा, तो इससे आपको ये अंदाजा पक्का लग जाएगा कि अगर मेरे यहाँ एटमॉस्फेरिक प्रेशर ज़्यादा है तो इसका मतलब है कि हम नीचे हैं, और जहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम है वो जगह हमारे से क्या है, ऊपर है। तो एक तरीका, लेकिन ये एक्यूरेट नहीं है क्योंकि एटमॉस्फेरिक प्रेशर ना इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग चेंज भी होता रहता है, तो एक एक्यूरेट तरीका नहीं है ये, फिर भी बहुत जगहों पर ये काम आता है। मोटा-मोटा हिसाब लगाना हो कि कौन जगह ज़्यादा ऊपर या नीचे है तो अक्सर हम लोग वहाँ पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर का लेवल चेक कर लेते हैं। तो पहला मेथड Levelling का क्या हुआ कि आप लेवल जानना है तो आप दोनों जगह पर बैरोमीट्री, बैरोमीटर मतलब होता है, बैरोमीटर किस यूज आता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर चेक करने के। तो बैरोमेट्री में हम लोग दोनों जगहों पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर चेक करते हैं, उनके आधार पर हम बता देते हैं कि कौन ऊपर है और कौन नीचे। दूसरा मेथड हम लोग का है हाइप्सोमेट्री। हाइप्सोमेट्री क्या है? हाइप्सोमेट्री का बस इसी का थोड़ा भाई है। कैसे? इसमें हम लोग क्या करते हैं, इन जगहों की पर हम लोग पानी की या किसी भी ऐसे लिक्विड का बॉइलिंग पॉइंट निकाल देते हैं। अक्सर पानी के ही बारे में। बॉइलिंग पॉइंट का मतलब क्या हुआ? बॉइलिंग पॉइंट आप जानते हैं temperature on which, temperature on which molecules of the liquid start leaving their surface और the vapor pressure of the liquid is equal to atmospheric pressure. इसका मतलब होता है कि बॉइलिंग पॉइंट वो पॉइंट होता है जिस पर कोई लिक्विड का atmospheric vapour pressure atmospheric pressure के बराबर हो जाता है। तो अगर हम यहाँ, आप भी आपने पढ़ा होगा कि पहाड़ों पर खाना बनने में टाइम लगता है क्योंकि एटमॉस्फेरिक प्रेशर घट जाता है वहाँ पे, और जो पानी होता है या कुछ भी वो 95 डिग्री सेल्सियस पे ही गर्म होने लगता है। तो अगर हम यहाँ पर खड़े हैं तो हमारा पानी गर्म करने का टेम्परेचर 100 डिग्री सेल्सियस है, यहाँ पर कोई गया उसका 95 डिग्री सेल्सियस है। क्यों होगा आपको पता है? बॉइलिंग पॉइंट यहाँ पर ज़्यादा क्यों? क्योंकि यहाँ पे प्रेशर क्या है, ज़्यादा पड़ रहा है, तो ज़्यादा टेम्परेचर लगेगा बॉयल होने में। यहाँ पर प्रेशर कम है इसकी तुलना में, तो इस वजह से यहाँ कम ही टेम्परेचर पर गर्म होने लगेगा। तो बॉइलिंग पॉइंट में अगर डिफरेंस के आधार पे हम जगहों की ऊंचाइयाँ निकालते हैं तो उसको हम लोग हाइप्सोमेट्री मेथड ऑफ Levelling कहते हैं।
तीसरा मेथड क्या है? तीसरा होता है ट्रिग्नोमेट्रिकल मेथड। ट्रिग्नोमेट्री, ट्रिग्नोमेट्री क्या है? ट्रिग्नोमेट्री का मतलब होता है अब इस जगह से इस जगह की ऊंचाई पता करनी है तो इनका सीधे सीधे इनके बीच की दूरी पता रहे इस तरीके से, और इनके बीच का ये एंगल पता रहे, एंगल ऑफ इंक्लिनेशन। इंक्लिनेशन मतलब जो झुकाव का कोण है, इंक्लाइन कितने डिग्री पर ये थीटा हुआ, अगर ये पता रहे और इनके बीच की दूरी पता रहे, डी पता रहे, तो हम लोग पता कर सकते हैं कि इनके बीच में हाइट का डिफरेंस कितना होता है, सिंपल हाइट एंड डिस्टेंस के मेथड से। तो ट्रिग्नोमेट्रिकल मेथड जो मेथड होता है वो सिंपल ट्रिग्नोमेट्री फॉर्मूला का यूज करके दो जगहों के बीच में ऊंचाइयां निकाली जाती हैं। अभी तक आप लोगों ने जो तीनों मेथड पढ़ा ना, वो Levelling के इनडायरेक्ट मेथड थे। इनडायरेक्ट मेथड, इनडायरेक्ट क्यों थे ये सब तीनों? क्योंकि इसमें कहीं भी सीधे सीधे दूरी मतलब पॉइंट्स के बीच में अंतर नहीं बताया गया, बल्कि कोई और चीज निकाल करके उसके आधार पे Levelling में डिफरेंस बताया गया। लेकिन चौथी चीज जो है, चौथा मेथड जो है, जो स्प्रिट लेवल मेथड है, स्प्रिट लेवल मेथड है, ये मेथड आपको जो बताता है वो क्या बताता है? वो बताता है, वो तो पहले तो वो डायरेक्ट मेथड है, डायरेक्ट मेथड है, ठीक है। डायरेक्ट मेथड क्या है? डायरेक्ट मेथड क्यों है? क्योंकि इसमें सीधा सीधा दोनों जगहों के बीच की ऊंचाइयों में अंतर निकाला जाता है। सबसे ज्यादा ये एक्यूरेट मेथड है और हमें इसी का यूज करना है। एक्चुअल, एक्चुअल फील्ड मेथड भी है ये, हमें इसी का यूज सबसे ज्यादा करना है, इसी के बारे में हमें पढ़ना भी है। लेकिन कभी-कभी पूछ देता है थ्योरी में तो आपको समझाना पड़ेगा कि कितने मेथड है Levelling के। Levelling के मेथड है। अब स्प्रिट लेवल से हाइट जो आप पढ़ते हैं कि वो न्यूमेरिकल का तरीका वो मैं बताऊंगा, ये Levelling करने के मेथड है। अब इसमें इसी को लेके हम लोग आगे बढ़ेंगे स्प्रिट लेवल को, और इसी के बारे में समझेंगे। तो चलिए अब आगे देखते हैं इसका ये कैसे काम करता है। जरा ध्यान दीजिएगा, कोई जगह यहाँ पे है, दूसरी जगह इस तरीके से यहाँ पे आगे, ठीक है। इनके बीच में हम लोग ये ऐसे ऊंचाई है, इनके बीच में अगर हम लोग लेवल सेट कर दें, लेवल क्या होता है अभी हम लोग इंस्ट्रूमेंट के बारे में पढ़ेंगे कि लेवल क्या होता है, ठीक है। Levelling को समझना है तो लेवल को हम लोग समझ लेंगे यहाँ पर ध्यान से, ठीक है ना। यहाँ पर हम लोग एक लाइन ले लेंगे, डेटम हो गया ये आपका, यहाँ पर आपका हो गया बेंचमार्क, यहाँ पर आपका बेंचमार्क हो गया, ये डेटम हो गया। अभी क्या है मैं सारे के बारे में भी आपको समझाता हूँ, देखिएगा जरा ध्यान से। लेबल क्या है, ये एक टेलीस्कोप लगा हुआ इंस्ट्रूमेंट होता है, कैसे काम करता है उसके बारे में हम लोग समझेंगे अभी। उसके लिए आपको सपोज करिए कोई एक जगह जिसकी ऊंचाई पहले से पता है, वो जगह क्या है उसको हम लोग बोलते हैं बेंचमार्क। और डेटम क्या होता है सबके बारे में वन बाई वन देखिए जरा। सबसे पहले देखिए, दुनिया भर में बहुत सारी चीजें हैं, पूरी दुनिया में लेबल हर जगह का पता होना चाहिए, एक कम से कम कुछ स्पेसिफिक पॉइंट का। जैसे अगर आप कहीं भी स्टेशन पर जाएंगे तो स्टेशन पर आप प्लेटफॉर्म पर जाएंगे तो वहां पर बोर्ड लगा होता है, उस स्टेशन के नाम के नीचे लिखा रहता है समुद्र तल से ऊंचाई। या किसी ब्रिज के ऊपर जाएंगे तो ब्रिज के जहां से स्टार्ट होता है ब्रिज वहां पर भी लिखा रहता है समुद्र तल से ऊंचाई। ये समुद्र तल क्या है और उससे वहां की ऊंचाई क्यों दी गई है, तो इसके बारे में समझ लेते हैं। पूरे इंडिया में हमने किसी एक सबसे निचले पॉइंट को जीरो मान लिया, एक पॉइंट को जीरो मान लिया और उस जीरो से सबकी ऊंचाई पता कर ली। सपोज करिए आपके शहर की ऊंचाई 100 मीटर है, तो ये 100 मीटर कहां से होगी, उसी जीरो को जिसको हमने अपनी संदर्भ यानी जीरो माना है। अब मान लीजिए आपके शहर की ऊंचाई 100 मीटर है, मेरे शहर की ऊंचाई 90 मीटर है, तो हमारे शहरों में ऊंचाइयों में अंतर कितना हुआ, 10 मीटर का। ये सिंपल बात है, लेकिन कहां से 90 और कहां से 100, तो उस कहां से वाले सिस्टम का जवाब है डेटम सरफेस। डेटम सरफेस क्या होता है, यहां पर हम लोग मुंबई जब आज़ादी नहीं मिली थी तब के केस में बात कराची में थी, उस समय हम लोग का डेटम सरफेस कराची में माना जाता था, जो अब पाकिस्तान चला गया। लेकिन आज़ादी के बाद से जो डेटम सरफेस हम लोग का बनाया गया है वह मुंबई में एमएसएल यानी मीन सी लेवल को, mean sea level in Mumbai, Mumbai में मीन सी लेवल की जो ऊंचाई होती, मीन सी लेवल मतलब, मीन सी लेवल का मतलब क्या हुआ, माध्य समुद्री तल, मीन सी लेवल यानी माध्य समुद्री तल। मुंबई में जो समुद्र का तल कभी घटता बढ़ता है उसकी औसत ऊंचाई को हमने जीरो मान लिया और वहीं से हर जगह की ऊंचाइयां मापना शुरू कर दिए। कैसे मापेंगे अभी उसको धीरे धीरे समझेंगे हम लोग, कैसे मापेंगे उसको धीरे धीरे। मान लीजिए समुद्र तल से इस डेटम की ऊंचाई को हमने मान लिया कि ये जीरो है और डेटम से ही हमने हर जगह की ऊंचाई, जैसे अलग अलग शहरों की, मुंबई का पता था जीरो समुद्र तल का, तो मुंबई से आगे सपोज गुजरात बढ़े हम लोग, तो गुजरात में किसी जगह की ऊंचाई हमने पता करके उसी जगह से नाप करके लिख दी। कैसे नापेंगे अभी पता चलेगा। फिर हर जगह की पता कर ली, हर जगह की पता, अगल बगल के सारे शहरों को पता कर ली, फिर आपके शहर का पता चल गया, फिर मेरे शहर का पता चल गया। तो एक जगह का पता रहे ना, जैसे मुंबई का पता है तो उसके बाद वाले का हम पता कर सकते हैं, इसी तरह उसके बाद वाले का भी पता कर सकते हैं। कैसे पता करेंगे, सपोज करिए कि अगर यहाँ पर डेटा हमको पता था कि ये है जीरो, तो हमने किया क्या होगा जरा समझिएगा। हम इस तरीके से किए होंगे, हमने यहाँ पर ऐसे थोड़ा अच्छा अटपटा है, लेकिन आप इसको समझने का प्रयास करिएगा। डेटम के पास हमने यहाँ पे एक स्टाफ रखा होगा। स्टाफ क्या होता है, आप कॉलेज में देखे होंगे, स्टाफ में यहाँ पर जीरो निशान बना होता है, वन टू थ्री फोर फाइव, इस टाइप से इस पर नंबरिंग उल्टा लगी होती है, ठीक है ना। तो अब यहाँ पर एक चीज समझिएगा, सीधा सीधा कहानी है। अगर आप एक स्टाफ यहाँ पर रखेंगे और इनके बीच में ट्राइपॉड, ट्राइपॉड क्या होता है, तीन टांगे होती हैं, आप कॉलेज में इसको देखे होंगे। ट्राइपॉड पे आपने लेवल, लेवल मतलब इसमें टेलीस्कोप लगा रहता है, बिल्कुल क्षैतिज देख सकते हैं आप। लेबल और स्टाफ के बारे में अलग से हम अगली क्लास में आपको बताएंगे कि ये इनका वर्किंग प्रिंसिपल पे कैसे काम करते हैं। ट्राइपॉड पे आपने लेवल को सेट किया, डेटम जीरो था ना, तो डेटम पर स्टाफ रखें तो स्टाफ पर लाइन ऐसे बनी होती है, जीरो से लेके ऊपर नंबर बढ़ते जाते हैं। तो अब अगर इसको आप ऐसे देखें, यहाँ से ऐसे घुमा के आपने देखा तो यहाँ पर सपोज, सपोज आपको रीडिंग मिली 3.8 मिल गई, ठीक है ना, 3.8 मिल गई आपको यहाँ पर रीडिंग। फिर आप यहाँ पर, यहाँ की रीडिंग कितनी है, ये 3.8। अब बताइए जरा यहाँ पे, यहाँ पर भी आपने एक स्टाफ रख दिया ऐसे, दूसरा कुछ आगे जा करके, और आगे जाके जब आपने यहाँ पर स्टाफ रखा तो यहाँ पर आपको रीडिंग देखिए कम मिलेगी कि ज़्यादा? अरे भाई स्टाफ यहाँ पर 3.8 मिला और वहां पर वही स्टाफ ले जाके, ये लेवल वही है, बस दूरबीन को ऐसे घुमा दी, इसको घुमा दिया गया। घुमा के जब देखा गया तो यहाँ पर रीडिंग देखिए, यहाँ पे वन टू थ्री ऐसे था, तो यहाँ पर रीडिंग मिल गया पॉइंट एट। पॉइंट एट का अर्थ समझ रहे हैं क्यों कम मिला है? क्योंकि देखिए यहाँ जीरो है तो यहाँ पॉइंट एट होगा, यहाँ अब यहाँ ये काफी ऊपर चला गया। तो अब एक चीज बताइए, यहाँ पर जब आप देख रहे होंगे पॉइंट एट आपको रीडिंग मिला, तो आप कहेंगे कि सर इस जगह की ऊंचाई कितनी है? अगर मैं आपसे पूछूं कि इस जगह की ऊंचाई कितनी है तो आप कहेंगे कि सर ये तो जीरो है, यहाँ पे देखिए ये इसकी ऊंचाई जीरो मानी गई है। तो अगर हम इसको ऐसे समझें, ऐसे आगे बढ़ा के, तो ये पूरा कितना है, ये देखिए ये जीरो से थ्री पॉइंट एट तक है ना, तो ये भी 3.8 होगा, क्योंकि देखिए आप ये लाइन वही गई है आगे, केवल आप इधर देख रहे थे आप उधर देख रहे हैं, तो ये पूरा हुआ 3.8 और ये यहाँ से यहाँ तक हुआ कितना 0.8। तो बताइए इसकी ऊंचाई कितनी होगी? तो आप कहेंगे 3.8 माइनस पॉइंट एट बराबर कितना हो गया 3 मीटर। तो आप इसको क्या कहेंगे कि इस जगह की ऊंचाई कितनी है, 3 मीटर। नहीं समझे? यहाँ पर आपने रीडिंग लिया 3.8, वहां पर रीडिंग लिया 0.8, यहाँ पर अगर जीरो है तो वहां पर कितनी हो जाएगी 3.8 में से आपने यहाँ पर क्या किया, घटा दिया 0.8 तो आ गया। अब आपको चलिए यहाँ की जानकारी यहाँ पर लेना है, पता करना है आपको, तो देखिए कैसे करेंगे हम लोग, ध्यान से समझिएगा। यहाँ से फिर इस पर आप रीडिंग लीजिए इस तरीके से, इसी स्टाफ पर कितना रीडिंग आया, दो आया। कहाँ से दो आया, इस पूरे से, ये यहाँ से यहाँ तक कितना आया, दो। तो आपको यहाँ से यहाँ तक की दूरी मिल गई कि ये दो है। कैसे मिला, स्टाफ यहीं पर रखे थे, इस इधर से देखा आपने। तो बताइए ये पूरा कितना होगा, अगर हम यहाँ से अगर आपसे ऐसे पूछें कि ये इस पूरे इसकी ऊंचाई कितनी होगी, तो आप कहेंगे सर यहाँ से ये ऊंचाई अभी निकालें हम लोग थ्री मीटर, और इसके ऊपर देखिए यहाँ से यहाँ तक ये कितना है थ्री, और इसके ऊपर ये कहाँ पहुंचे टू, तो यानी इसकी ऊंचाई कितनी हो गई फाइव। ये पूरी ऊंचाई अब कहाँ पहुंच चुकी है फाइव। और फिर यहाँ पर आप स्टाफ रखें अपना, आई स्टाफ पर इस बार रीडिंग सपोज करिए वन आई, तो बताइए आप क्या करेंगे? आप कहेंगे कि इसकी पूरी की ऊंचाई फाइव है, इसमें से वन के बराबर नीचे चले आए तो इस जगह की ऊंचाई जो होगी वो फाइव पूरा ये, और इसमें से ये वन क्या करिए माइनस करिए, फाइव माइनस वन यानी फोर मीटर। समझ में आ रहा है? यहाँ का पता था जीरो, तो आप यहाँ पहुंचे इसका ऊंचाई आपका थ्री आया, फिर आप यहाँ पहुंचे इसका ऊंचाई फोर आया। I hope चीजें आपको क्लियर हो। तो यहाँ हमने किया क्या, जरा ध्यान समझिएगा। क्या बहुत बेसिक बात हम यहाँ पे आपको समझा रहे हैं। क्या बेसिक बात है? तो हमने यहाँ पर कुछ नहीं किया, हमने बस यहाँ किया, सबसे पहले हमने डेटम सरफेस का पता किया। डेटम हो पता, चाहे कोई भी एक ऐसा सरफेस पता हो जिसकी ऊंचाई पता हो, जैसे इसकी ऊंचाई जीरो पता है, इसका तीन पता था, इसका ऊंचाई इस जगह का तीन, इस जगह की ऊंचाई कितनी थी तीन, कैसे यहाँ पता था, तो तीन के ऊपर दो पांच, और पांच में से इसको घटाए चार, यानी कोई एक जगह पता हो जिसके बारे में पहले से पता हो तो हम आगे के बारे में इसी तरह इसका आप चार पता चल गया, यहाँ पर स्टाफ रख के रीडिंग देखें फिर अगला आगे निकल जाएगा। तो एक जगह की अगर रीडिंग पता हो तो हर जगह की ऊंचाई आप पता कर सकते हैं। तो अब हमें क्या पता चला, डेटम क्या होता है? डेटम जिसकी ऊंचाई को जीरो माना गया है, हमारे यहाँ कहाँ है, मुंबई में मीन सी लेवल को जीरो माना गया है। इसके बारे में अब इस, इसी डेटम से हमने कई जगहों की ऊंचाई निकाली, निकाल निकाल के बता दिया। जैसे बनारस में अगर एक जगह का पता हो ना तो उस जगह से आप कई जगह का पता कर सकते हैं। इलाहाबाद में कोई एक जगह का पता हो, जैसे स्टेशन पे गए इलाहाबाद में, वहां लिखा है समुद्र तल से ऊंचाई इतनी है, तो जब प्लेटफॉर्म का पता है तो आप सड़क का पता कर सकते हैं, सड़क से फिर गांव का पता कर सकते हैं। एक जगह का पता हो तो दूसरे जगह का पता चल जाएगा। कैसे पता चलेगा? लेवल से। कैसे पता चलेगा? इसी मेथड को हम लोग एच आई मेथड कहते हैं। इस मेथड को हम लोग कहते हैं height of instrument method. Height of instrument method. कैसे ये काम किया जरा ध्यान दीजिएगा। हमने किया क्या, हमने सबसे पहले यहाँ का पता किया, फिर हमारे इसकी हाइट पता की। ये जो 3.8 है वो क्या है, किसकी हाइट है बताइए? ये हमारा जो इंस्ट्रूमेंट है ना, जो लेवल है ना, उसकी हाइट है। तो 3.8 में से हमने यहाँ का रीडिंग हटाया है। इसी तरह हमने जो 5 पता किया है वो किसका हाइट है, इस लेवल का हाइट है। तो इसमें, इस मेथड में हमने एच आई मेथड से हमने इसको लगा के समझाया आपको। अभी एच आई मेथड नहीं है, ये हमने बेसिक आपको बस लेवलिंग का थ्योरी समझाया है, What exactly levelling is and how it is performed. बस इतना हमने समझाया कि क्या Levelling है, इसको कैसे करना है। अभी तो पूरा डिटेल में इसको पढ़ा करके इसकी न्यूमेरिकल्स में लगवाऊंगा, एक एक न्यूमेरिकल आपका क्लियर हो जाएगा Levelling का। बेफिक्र रहिए, बिंदास रहिए। अगर आपको बेसिक समझ में आया है Levelling का, लेक्चर को आगे बढ़ाना है, कमेंट करिए, सब्सक्राइब, और सब्सक्राइब कमेंट बिल्कुल मत करिए, उससे आप लोगों का जो है बीपी बढ़ जाएगा, एकदम मत करिएगा। जल्दी से इसको आ, समझ करके आगे का लेक्चर मैं कंटिन्यू करूंगा, तब तक इसको समझिए, शेयर सब्सक्राइब करते रहिए, मुझे मोटिवेशन देते रहिए। तब तक के लिए धन्यवाद।